Hello everyone friends, welcome back to natural life. दोस्तों आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ बहुत ही गजब का आइडिया, वो भी एक पुरानी साड़ी से और पुरानी bedsheet से। तो मैं कुछ साड़ियाँ देख रही थी कि कौन सी साड़ी का इस्तेमाल करूँ, तो मैंने साड़ी का सिलेक्शन कर लिया है। अब मेरे पास कुछ पुरानी bedsheet थी जिसे मैंने अलग करके रखा था, तो ये मैंने ले लिया है। तो ये वाली साड़ी का यूज़ करूँगी और मैं पुरानी bedsheet का यूज़ करूँगी। तो सबसे पहले देखिए मेरी जो साड़ी है वो इस तरीके की है, और तो मैं bedsheet लूँगी एक और साड़ी का इस तरीके से मेज़रमेंट लूँगी। जितनी bedsheet है हमारी उससे मैंने चार इंच जितना, समथिंग चार इंच जितना एक्स्ट्रा साड़ी को लिया है। तो देखिए इस तरीके से अब साड़ी को मैं डबल कर लूँगी। जो हमने फैब्रिक लिया था वहीं से मैं फोल्ड करके जितना फैब्रिक लिया था उससे मैं डबल करके इस तरीके से ले लूँगी। अब यहाँ पर मैं एक छोटा सा कट लगाऊंगी और इस तरीके से खींच कर इसे मैं कट कर दूँगी। तो इस तरीके से ना इधर उधर नहीं होता है, अच्छे से ये सीधा ही कट जाता है। अब इसका जो फॉल था उसे हमें निकाल देना है, तो ये मैंने फॉल को निकाल दिया है। अब साड़ी को इस तरीके से हम डबल करके पकड़ेंगे। तो ये देखिए साड़ी को मैंने इस तरीके से पकड़ा है, ये डबल है और इसे हम सीधा बिछाएंगे और यहाँ पर देखिए दोनों साइड पर हम सिलाई करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से आपको बस दोनों साइड पर सीधी सिलाई करनी है। अगर आपके पास मशीन नहीं है तो आप हाथ से भी कर सकते हैं, मेरे पास है तो चलिए हम मशीन पर जाकर सिलाई कर लेते हैं। तो ये देखिए आपको यहाँ पर कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, अस्तर की भी ज़रूरत नहीं है, सीधा डायरेक्टली इस तरीके से आपको साड़ी की साइड पर सिलाई कर लेनी है। तो इसी तरीके से मैंने दोनों साइड पर सिलाई कर ली है। तो ये एक खोल बनकर हमारा रेडी हो चुका है साड़ी से। तो ये देखिए ये इस तरीके से आपको कर लेना है। तो बस इसे अब हमें सीधा बिछा लेना है। तो ये मैंने इस तरीके से साड़ी को सीधा बिछा लिया है। इसमें हमें ध्यान रखना है कि बीच में कोई भी सिलवटें ना हो, अच्छे से हमें इसे बिछाना है। उसके बाद मैंने ली है bedsheet. इसमें थोड़े थोड़े हॉल हो गए थे, बाकी तो ये अच्छी थी लेकिन हॉल हो गए थे, काफ़ी ज़्यादा पुरानी थी। तो bedsheet के ऊपर, इसके ऊपर मैंने सेट कर लिया और फिर जो भी एक्स्ट्रा हो रहा है, इसकी चौड़ाई जो भी एक्स्ट्रा है उसे मैं कट करके निकाल दूँगी, क्योंकि मेरी साड़ी की डिज़ाइन कुछ इस तरीके की है कि इसमें मुझे कुछ एक्स्ट्रा ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चौड़ाई ज़्यादा रखना चाहते हैं तो यहाँ दूसरी साड़ी साड़ी के साथ अटैच कर सकते हैं। अब मैंने एक और bedsheet ली है और इसे भी मैं इसके ऊपर सेट कर लूँगी। अब मैं एक और bedsheet ले रही हूँ, ये थोड़ी सी कम हो रही थी क्योंकि मैंने कहीं और इसे इस्तेमाल कर लिया था। तो इसके साथ मैंने एक और bedsheet को ज्वाइंट कर लिया है। तो आप अगर आपके पास ज़्यादा कपड़े नहीं, दुपट्टे भी ले सकते हैं इस तरीके से और दुपट्टे को ज्वाइंट करके भी ले सकते हैं। अब मैंने एक और bedsheet ले ली है। ये bedsheet काफ़ी अच्छी है लेकिन इसका कलर फैड हो गया है तो इतना मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, तो इसका यूज़ कर रही हूँ। और इसके साइड के जो टैसल्स है उसे मैं निकाल लूँगी। इसका भी हम बहुत ही अच्छा इस्तेमाल करेंगे इसी प्रोजेक्ट में, तो इसे आपको फेंकना नहीं है। अब इस bedsheet में भी जो भी एक्स्ट्रा हिस्सा था साइड से वो भी मैंने कट करके निकाल दिया है। तो इस तरीके से देखिए मैंने टोटल फोर लेयर्स में यानी कि चार सिंगल bedsheet का यहाँ पर यूज़ किया है।
आप डबल bedsheet यूज़ कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर फोर की जगह और भी ज़्यादा लेयर करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। अब जो इसकी बंद साइड है वहाँ पर देखिए इस साइड इस तरीके से हम रोल रोल करेंगे। इसे एकदम गोल गोल घुमाते जाना है और ध्यान रखना है कि दोनों साइड से ये अच्छे से आए। साड़ी आपकी इस तरीके से सेट करते जाना है। फिर ऊपर तक हम इसे रोल कर लेंगे और फिर इसे देखिए जो ओपन हिस्सा था उसमें हमें इस तरीके से इसे सेट करना है, पलटना है। तो आप ध्यान से देख लीजिए, समझ लीजिए, बहुत ज़्यादा आसान है। अब यहाँ ऊपर की साइड आपको ये ऊपर की साइड खींचे नहीं, उसके लिए थोड़ा सा वज़न रखना है। तो इस तरीके से मैं खींच रही थी, लेकिन मेरा थोड़ा ये निकल रहा था तो मैंने यहाँ पर प्रेस रखी है और धागे का पूरा डिब्बा रख दिया है। तो आप इस तरीके से यहाँ पर कुछ भी वज़न रख दीजिए, उसके बाद इस तरीके से इसे पूरा निकालते जाइए। तो ये मैंने पूरा लास्ट तक निकाल लिया है, ऊपर से लेके नीचे तक। तो ये बहुत ही अच्छे से जो भी हमने bedsheet इसके ऊपर बिछाई थी वो अंदर की तरफ सेट हो गई है। ये बहुत ज़्यादा आसान तरीका है। आप चाहें तो यहाँ पर किसी और की हेल्प भी ले सकते हैं निकालने के लिए, ऊपर की साइड को और पकड़ेगा या फिर दोनों कॉर्नर पर अच्छे से आप दो लोग पकड़ के खींच सकते हैं, लेकिन ये मुश्किल नहीं है, आप अकेले भी कर सकते हैं। तो ये मैंने अच्छे से सेट कर लिया इसके कॉर्नर को। इसके बाद जो ओपन हिस्सा था उसे देखिए इस तरीके से हमें अंदर की तरफ पुश करना है, ऊपर नीचे, और फिर हम यहाँ पर सिलाई कर लेंगे। यहाँ पर भी आप मशीन का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसे हम पूरा ऊपर लेकर जाएंगे मशीन के ऊपर तो ये पूरी सिकुड़ जाएगी और ये सेट नहीं रहेगा। तो मैं हाथ से ही यहाँ पर सुई धागे का ही इस्तेमाल करके टाँके लगा रही हूँ। तो यहाँ पर है ना इतना ज़्यादा सिलाई करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं बहुत ही आसान तरीका आपको दिखाने वाली हूँ आगे। तो बस आपको यहाँ पर मशीन नहीं है आपके पास तो भी आप इजीली बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ये अच्छा बनकर आएगा, आप देख लेना। अभी यहाँ पर देखिए ये पूरे में मैंने सिलाई कर ली है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके साइड में समथिंग वन इंच या फिर वन पॉइंट फाइव इंच जितनी गैप छोड़कर इस तरीके से टाँके लगाने हैं। यहाँ पर अगर आप बिगिनर्स हैं, आपको लगता है कि इधर उधर होगा तो आप पहले मार्किंग भी कर सकते हैं, उसके बाद टाँके लगा लीजिए। तो ये देखिए ये तीनों साइड मैंने इस तरीके से 1.5 इंच जितनी जगह छोड़ते हुए टाँके लगा लिए हैं। और मैंने जहाँ पर जो bedsheet का इस्तेमाल किया है, इसके अलावा आप चाहें तो पुरानी चादर है आपके पास, पुराना ब्लैंकेट है या फिर पुराने दुपट्टे हैं या फिर पुरानी साड़ियों का भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप कुर्ती जैसे छोटे-छोटे कपड़ों का भी सीधे कट करके इसे यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अच्छे से आपको सेट करना होगा। इससे अच्छा है, बढ़िया है कि आप इस तरीके से बड़े-बड़े कपड़ों का ही इस्तेमाल करें। पहले के ज़माने में जो हमारी दादी नानी है वो सब इसी तरीके से रजाइयाँ बनाया करती थी।
तो मैं उन्हीं से सीख कर ये बना रही हूँ। अब जो हमने bedsheet से साइड के टेसल्स कट करे थे उसका हमें यहीं पर इस्तेमाल करना है। चारों ओर मैंने टाँके लगा लिए। उसके बाद देखिए जो इसके दोनों साइड हैं, जो छोटी साइड है वहाँ पर मैं इस तरीके से इस टेसल्स वाली स्ट्रिप को अटैच कर लूँगी। तो ये मैंने एक बार यहाँ पर सिलाई कर ली है, इसे फोल्ड करके अटैच कर लिया। उसके बाद देखिए इस तरीके से मैं फिर से एक बार सिलाई कर लूँगी तो ये एकदम अच्छे से मजबूती के साथ यहाँ पर अटैच हो जाएगा और लगेगा कि जैसे ये इसमें ही टेसल्स बनाए हैं हमने। सो गाइज़ आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा ये हमारा प्लेसमेट कह सकते हैं आप, या फिर बड़ा सा कारपेट कह सकते हैं, वो बनकर रेडी हो चुका है। और ये जो साड़ी है ना उसकी डिज़ाइन भी बहुत अच्छी है, तो ये एकदम मस्त मेरा बनकर रेडी हो चुका है। आप भी अपनी मनपसंद डिज़ाइन का एकदम फ्री में कारपेट बना सकते हैं। सो गाइज़ कैसा लगा आपको ये आइडिया पुरानी bedsheet और साड़ी को इस्तेमाल करने का, कमेंट ज़रूर करना। Video अच्छा लगा है तो Video को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, चैनल पर नए आए हैं तो SCBRIBE करना बिल्कुल मत भूलना। सो गाइस मिलते हैं ऐसे ही और यूज़फुल Video के साथ, तब तक के लिए जय भारत।